नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes पे। यूपीएससी की लेटरल एंट्री से जुड़ी पिछले तीन दिन की अगर आप न्यूज़ फॉलो कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं उसमें बहुत सारे उतार चढ़ाव आ रहे हैं। तो हमें समझने की कोशिश करेंगे कि लेटरल एंट्री होता क्या है, इसको लेके कंट्रोवर्सी क्यों आई और इस पे अब फाइनल पोजीशन गवर्नमेंट ने अपनी बदल क्यों दी, चेंज क्यों कर दी या एक तरीके से रिवर्स करने के लिए क्यों कहा गया है। देखिए, आप सबसे पहले समझिए कि यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो सेंट्रल Civil Services और ऑल इंडिया Civil Services के लिए रिक्रूटमेंट कंडक्ट करता है। इस रिक्रूटमेंट की जो डिमांड है वो रेज कहां से होती है? सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू रेज होती है। और सेंट्रल गवर्नमेंट का भी एक डिपार्टमेंट है, department of personnel and training under ministry of personnel public grievances. और ये डिपार्टमेंट जो है वैकेंसीज बताता है कि भाई इतनी वैकेंसीज है, इसके लिए आप रिक्रूटमेंट कर लीजिए। एग्जाम की स्कीम, उसका कंडक्ट करने का प्रोसेस सारा यूपीएससी का खुद का होता है। अब हुआ ये कि 17 अगस्त 2024 को यूपीएससी का एक एडवर्टाइजमेंट आता है जिसमें कहा जाता है कि 45 posts of middle management in the civil services, ठीक है, मतलब जॉइंट सेक्रेटरी और उसके आसपास की जो पोजीशंस होती है उसके लिए हम रिक्रूटमेंट कर रहे हैं। ये रिक्रूटमेंट लेटरल एंट्री के थ्रू होगी। लेटरल एंट्री का मतलब है कि जो करियर सिविल सर्वेंट्स है जो यूपीएससी के एग्जाम से आए हैं और ऑलरेडी गवर्नमेंट का हिस्सा है, उनको यहां पे अपॉइंट नहीं किया जाएगा। अपॉइंट किया जाएगा प्राइवेट सेक्टर या कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करने वाले या पीएसयू पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस में काम करने वाले एम्प्लॉइज को, और उन्हें अपॉर्चुनिटी दी जाएगी with specific qualification criteria. Of course जब ये पोजीशंस नोटिफाई की गई थी, ये बताया गया था कि अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के अंदर अलग-अलग पोजीशंस है, अलग-अलग पोस्ट्स हैं। फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अलग, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक या सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के लिए अलग, एनवायरमेंट लॉ और पॉलिसीज के लिए अलग, डिजिटल Economy के लिए अलग, इस तरीके की स्पेसिफिक पोस्ट या पोजीशंस थी। 18 अगस्त को ऑपोजिशन पार्टीज की तरफ से अटैक लॉन्च किया जाता है सरकार के ऊपर। क्यों? क्योंकि ये जो 45 पोस्ट थी इसमें कोई मेंशन नहीं था reservation for schedule caste, schedule tribe या ओबीसी के लिए। अब इसके बाद सिर्फ ऑपोजिशन पार्टीज नहीं, इनफैक्ट जो रूलिंग कोalition है उनके दो मेजर मेंबर्स ये कहते हैं कि ये पॉलिसी सही नहीं है, हमें पसंद नहीं है। ये दो मेजर मेंबर्स कौन है? चिराग पासवान एलजेपी के और नीतीश कुमार की जेडीयू जनता दल, जो एनडीए गवर्नमेंट का हिस्सा है, सरकार का हिस्सा है, लेकिन सरकार की नीति से डिसएग्री करती है। इनफैक्ट चिराग पासवान तो मिनिस्टर भी हैं। टीडीपी यानी कि तेलुगु देशम पार्टी, चंद्रबाबू नायडू जिसके लीडर हैं, उनका कहना है कि we provide support to this type of lateral entry क्योंकि इससे एफिशिएंसी वगैरह बढ़ती। अगर देखेंगे होता क्या है इससे, तो जैसे ही कोलिशन पार्टनर सवाल उठाने लग गए, then it started ringing bells और ये कहा जाने लगा कि सोशल जस्टिस का जो प्रिंसिपल है उसको कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है, पहले सुप्रीम कोर्ट द्वारा by S C S T creamy layer judgment, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, देख लेना। और उसके बाद अब ऐसे, इसलिए डीओपीटी यानी कि department of personnel and training ने एक चिट्ठी लिखी यूपीएससी चेयरपर्सन को, श्रीमती प्रीति सुदान जी को, ये कहते हुए कि आपने जो नोटिफिकेशन निकाला था, एड निकाला था, उसे वापस ले लीजिए। ठीक है, उस पूरे चिट्ठी के अंदर जस्टिफिकेशन तो दिया गया है कि लेटरल एंट्री का जो पर्पस है वो बुरा नहीं है, वो सही है, अच्छा है। इनफैक्ट 2014 से पहले भी लेटरल एंट्री के थ्रू काफी गवर्नमेंट की स्पेसिफिक पोजीशंस पे, स्पेशलिस्ट पोजीशंस पे लोगों को रिक्रूट किया गया था, उनके नाम भी बताए गए by the leaders of the parties in parliament. But फिर भी ये अर्ज किया गया है कि हम जो है इस एस्पेक्ट को रिव्यू करना चाहते हैं because हम सोशल जस्टिस को प्रमोट करना चाहते हैं, इसलिए हम कह रहे हैं UPSC please cancel this advertisement. ठीक है ना, अब जब ये यू टर्न लिया गया है सरकार के द्वारा तो ये देखना पड़ेगा कि लेटरल एंट्री आखिर होता क्या है, इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेनी पड़ेगी। देखिए, साल 2006 में सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन आया और इसने हमारी सिविल सर्विसेज की बहुत सारी प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई की। ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड का खराब होना, अकाउंटेबिलिटी का कम होना, एफिशिएंसी के ऊपर ध्यान होने से ज्यादा रूल्स प्रोसीजर्स को ध्यान से पूरा करने की जो टेंडेंसी है, लैक ऑफ स्पेशलिस्ट नॉलेज या स्पेशलाइज्ड या डोमेन एक्सपर्टीज ना होना, और सिविल सर्विस में अप, सर्विसेज में अपर और मिडिल मैनेजमेंट लेवल्स पे कुछ वैकेंसीज होना, ढेर सारी वैकेंसीज जिनको इमीडिएटली एग्जाम करा के पूरा नहीं किया जा सकता। इसका सोल्यूशन दिया जाता है कि कुछ स्पेसिफिक पोजीशंस पे लेटरल एंट्री करवाई जा सकती है, उसमें रिजर्वेशन के मामले के बारे में डिस्कशन नहीं होता है। सेम वे 2017 में नीति आयोग जो रिप्लेस कर चुका था प्लानिंग कमीशन को 2015 में, वो कहता है कि there should be lateral entry into civil services अपने थ्री ईयर एक्शन एजेंडा के अंदर। Similarly sectoral group of secretaries बनाया जाता है गवर्नेंस के ऊपर और वो भी यही रिकमेंडेशन देता है। इसका मतलब काफी जगहों से बहुत सारी रिकमेंडेशन आने के बाद 2018 में पॉलिसी निकाली जाती है और पॉलिसी के थ्रू की ये कहा जाता है कि लेटरल एंट्री होगी जॉइंट सेक्रेटरी और उसके अराउंड जो पोजीशंस है उनके अंदर। रीजंस क्या दिए जाते हैं लेटरल एंट्री के? नंबर वन, अपर और मिडिल लेवल्स पे आईएएस ऑफिसर्स की कमी है, इस कमी को पूरा करने के लिए हम ये कर रहे हैं। दूसरा, डोमेन एक्सपर्टीज यानी कि cyber security, environment technology, artificial intelligence, block, ये सब नई टेक्नोलॉजीज इमर्ज हो रही हैं, नए डोमेन्स इमर्ज हो रहे हैं और जो करियर सिविल सर्वेंट्स हैं उनके पास ये वक्त नहीं है कि वो इतने स्पेसिफाइड ट्रेनिंग ले सके क्योंकि वो तो जनरलिस्ट एग्जाम दे के आए हैं ना, इसीलिए ये डोमेन एक्सपर्टीज की तलाश में है। तीसरा, आइडियाज का एक्सचेंज होना, बहुत सारी कमिटीज ने रिकमेंड किया है और कि ideas should be exchange between the private and the public sector. बहुत सारे विदेशी कंट्रीज में जैसे यूएसए, यूरोप में देखा जाता है कि रिवॉल्विंग डोर पॉलिसी यूज होती है।
I will critique this revolving door policy later, but revolving door policy का मतलब है कि प्राइवेट सेक्टर से पब्लिक सेक्टर के अंदर और वाइसे वर्सा, पब्लिक सेक्टर से प्राइवेट सेक्टर के अंदर लोग रेगुलरली आते जाते रहते हैं। इससे दोनों सेक्टर्स के जो अच्छे आइडियाज हैं उनका एक्सचेंज हो सकता है, जिसकी कमी देखी जाती है हमारी ब्यूरोक्रेसी में, क्योंकि कहा जाता है कि वो आइवरी टावर्स से रूल कर रहे हैं। आइवरी टावर्स का मतलब है दिल्ली में बैठे बैठे ऑर्डर दे देते हैं, उनको पता नहीं जमीन पे क्या चल रहा है। तो प्राइवेट सेक्टर से इंटरेक्ट करेंगे तो शायद बेहतर पता लगे। इसके सा-, साथ साथ सक्सेस स्टोरीज भी बहुत सारी देखी गई है विद लेटरल रिक्रूटमेंट, चाहे आप नंदन नीलेकनी जिनको यूआईडीएआई के या आधार के लिए रिक्रूट किया गया, अरविंद विरमानी, सौरभ गर्ग, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, स्पेशलिस्ट्स, इकोनॉमिस्ट्स, टेक्नीशियन, टेक्नोक्रेट्स जिनको रिक्रूट किया गया है। अब ये जो पर्टिकुलर इनिशिएटिव है, जैसा मैंने आपको बताया, बहुत सारे कमिटीज की रिकमेंडेशन है, लेकिन officially as a scheme of the government 2018 में शुरुआत की गई थी। 2018 से कई बार सीनियर मैनेजमेंट लेवल्स के लिए रिक्रूटमेंट की गई और सरकार का कहना है कि अभी तक 63 ऐसी अपॉइंटमेंट्स ऑलरेडी की जा चुकी है। इन सभी 63 अपॉइंटमेंट्स के अंदर एक चीज मिसिंग थी, वो क्या? वो ये कि reservation for SC, ST, OBC was not provided. और इस पर्टिकुलर पोजीशन के लिए या इन पर्टिकुलर पोजीशंस जैसे कि director, joint secretary, joint director, इनकी रिक्रूटमेंट के लिए, अपॉइंटमेंट के लिए इनफैक्ट रिजर्वेशन नहीं दिया जा रहा था, was a cause of concern. Because अगर आप बात करो विद इन द गवर्नमेंट, है ना, जब आप रिक्रूटमेंट करते हो यूपीएससी के थ्रू, तब तो आप रिजर्वेशन देते हो एससी, एसटी, ओबीसी को। तो अब समझने की बात यह है कि ऐसा क्यों नहीं किया जा रहा था, why was this not being done. Before that a small reminder कि 24 अगस्त से हमारा रैपिड रिवीजन कोर्स मेंस 2024 के लिए शुरू हो रहा है, जहां पे हम ये 14 थीम्स जो हैं वो डिस्कस करेंगे। इन थीम्स के थ्रू आपकी जो तैयारी है उसको पूरी तरीके से एनहेंस करने के लिए data, facts, micro diagrams, keywords के थ्रू, प्री डिफाइंड स्ट्रक्चर्स और फ्रेमवर्क्स के थ्रू और approaches to answer the question, इसके साथ साथ डिस्कस किया जाएगा। आप हमें कॉल करके चाहते हैं तो एनरोल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। 2018 में देखो बेसिकली क्या हुआ कि 2018 में डीओपीटी तैयारी तो कर रहा है ना कि हमने लेटरल एंट्री करनी है और एक स्कीम निकालनी है और यूपीएससी को कहना है कि इसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस पूरा करें। इसके लिए वो कहता है कि in respect of appointments for temporary positions, temporary positions जो गवर्नमेंट के अंदर हैं, जो 45 डेज से ज्यादा की हैं, उसके लिए मैंडेटरी नहीं होता है for any SC ST OBC reservation. Same goes for another order that was given by MHA. तब ये अलग से डिपार्टमेंट नहीं था तो इसलिए होम मिनिस्ट्री के अंदर आता था। तो एमएचए ने भी यही कहा कि एससीज और एसटीज के लिए रिजर्वेशन देने की उन जॉब्स में जरूरत नहीं है जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे की गई। गौरतलब है कि लेटरल एंट्री की जो जॉब्स एडवर्टाइज की जाती है वो 3 साल या 5 साल के कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे की जाती है, परमानेंट जॉब्स उनको नहीं माना जाता है। दूसरा, ऐसा भी कहा गया डीओपीटी के द्वारा कि these jobs are basically equivalent to deputation.
डेप्यूटेशन क्या होता है? जितने भी सिविल सर्वेंट्स रिक्रूट होते हैं वो किसी स्टेट कैडर के साथ अटैच्ड होते हैं, और जब उनको सेंटर के पास भेजा जाता है काम करने के लिए एज सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी वगैरह वगैरह, तो वो डेप्यूटेशन पे होते हैं, अपने होम कैडर से वहां जाते हैं। और डेप्यूटेशन के अंदर जब किसी को अपॉइंट किया जाता है, ऐसा कहा जाता है, ऐसा कहा गया है in the rules of the ministry कि वहां पे रिजर्वेशन नहीं रखी जाती है। In those post reservation is not there. इन दो रीजंस की वजह से ऐसा कहा गया कि जब हम लेटरल एंट्री करवाएंगे तो उसमें हमें रिजर्वेशन देना मैंडेटरी नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम इग्नोर कर दें। अगर कोई candidate S C S T OBC candidate है, बैकग्राउंड से आता है, तो उसको प्रायोरिटी दी जा सकती है, may be given to the candidate. तो मान लीजिए स्कोर टाई हो जाते हैं तो ऐसा हो सकता है कि S C S T OBC candidate को शायद प्रायोरिटी दी जा सके, ऐसा कुछ सिस्टम बन जाएगा। अब इसके अलावा 2018 से जो 63 पोस्ट फिल की गई है उसमें एक परेशानी देखने को यह मिली, और इंडियन एक्सप्रेस की आरटीआई के थ्रू, इंडियन एक्सप्रेस ने फाइल की गई राइट टू इंफॉर्मेशन के थ्रू ये पता लगा कि किसी भी प्रकार का रिजर्वेशन अप्लाई ही नहीं किया गया। और ये इसलिए हुआ क्योंकि यूपीएससी जो राउंड्स ऑफ रिक्रूटमेंट कर रहा है इसके अंदर, वो अलग अलग डिपार्टमेंट्स की एक एक वैकेंसी को एडवर्टाइज कर रहा है। ठीक है, तो मान लीजिए department of post, department of telecom, department of electronics, अलग अलग डिपार्टमेंट है, उसकी एक एक पोस्ट को एडवर्टाइज कर रहा है। अब जब एक एक पोस्ट एडवर्टाइज कर रहा है तो इसका मतलब है कि यहां पे अगर वो रिजर्वेशन लगाना चाहे भी तो भी नहीं लगा सकता। क्यों? क्योंकि रिजर्वेशन बेसिकली लगाई जाती है दो तरीकों से, एक है 13 पॉइंट रोस्टर और एक है 200 पॉइंट रोस्टर। अब इसको लेके सेंट्रल यूनिवर्सिटीज और उनकी रिक्रूटमेंट में बहुत ज्यादा बवाल चला रहता है। इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं अलग से तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, वहां पे मैं जजमेंट्स भी डिस्कस करूंगा। लेकिन यहां पे मेरा पर्पस ये है आपको बताना कि 13 पॉइंट रोस्टर और 200 पॉइंट रोस्टर में क्या फर्क है। 13 पॉइंट रोस्टर का मतलब यह है कि हर डिपार्टमेंट जहां जहां पे रिक्रूटमेंट होनी है उसको एक सिंगल यूनिट लिया जाए। ठीक है, मान लीजिए डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स में रिक्रूटमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ लीगल अफेयर्स में रिक्रूटमेंट है, सारे करके मैंने सभी डिपार्टमेंट को एक एक यूनिट लिया। अब इस एक यूनिट के अंदर मुझे रिजर्वेशन प्रोवाइड करनी है तो उसका फॉर्मूला है। क्या फॉर्मूला? फॉर्मूला ये है कि 100 बाय जितनी भी percentage reservation, for example schedule caste की बात करें तो शेड्यूल का सॉरी शेड्यूल ट्राइब्स की बात करें तो शेड्यूल ट्राइब में आपको 13 पॉइंट समथिंग समथिंग यहाँ पे नंबर आ जाएगा, इसका मतलब 14 नंबर आ जाएगा अगर आप इसको 7.5 से डिवाइड करते हो। 7.5 क्या है? That percentage which has been decided as reservation for schedule tribe. तो अभी साढ़े सात परसेंट मिलती है। 100 को इससे डिवाइड किया तो 14 आ गया राउंड ऑफ करके, that means every fourteenth seat will be reserved for ST. इसका मतलब एक डिपार्टमेंट में कम से कम 15 सीटें अगर फुल, 14 सीटें अगर हों तो जो फोर्टीन सीट होगी वो एसटी के लिए रिजर्व होगी। क्यों? क्योंकि फोर्थ सीट तो एससी के लिए रिजर्व होगी, ठीक है। फिर and some number of seat, कोई नंबर ऐसा होगा जो ओबीसी के लिए रिजर्व होगी, है ना। जैसे अगर इसको 22.5, 27.5 से डिवाइड कर दूं तो 3 आंसर आता है, तो इसका मतलब फोर्थ जो सीट होगी वो ओबीसी के लिए रिजर्व होगी, समझ रहे हो। तो ये सिस्टम चलता है। अब ये सिस्टम के थ्रू आप देखो कि जब एक ही सीट है तो इसमें रिजर्वेशन कहां से देंगे, ठीक है। ऐसा कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के अंदर भी अप्लाई किया जाता था। उसके बाद स्टार्ट किया गया 200 पॉइंट सिस्टम। 200 पॉइंट रोस्टर सिस्टम क्या कहता है कि जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उन डिपार्टमेंट्स की जितनी भी उस पर्टिकुलर इक्विवेलेंट पोस्ट की वैकेंसीज हैं, मान लीजिए असिस्टेंट प्रोफेसर है, ये यूनिवर्सिटीज की बात कर रहा हूं, असिस्टेंट प्रोफेसर है, तो उसके अंदर जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, सोशियोलॉजी, बायोटेक, है ना, केमिकल, ये सब सबको इकट्ठा कर दो, मर्ज कर दो, और उसमें आप 49.5% निकाल के बता दो कि कितनी सीटें रिजर्व होगी। दैट वाज डिसाइडेड. ये डिसाइड किया गया कि यूनिवर्सिटीज में ये लगाया जाएगा। अब ये बीच में स्विच होता रहता है, जिसके ऊपर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। अगर मैं आपको, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि यस सर, बस यस सर लिखना है कमेंट्स में। अब अगर ये वाला सिस्टम फॉलो होता जहां पे 45 ओपनिंग्स को टोटल लिया जाता और उसमें से 49.5% सीटें रिजर्व की जाती, तो 6 सीटें एससी कैंडिडेट के लिए, 3 सीटें एसटी कैंडिडेट के लिए, 12 सीटें ओबीसी कैंडिडेट के लिए और 4 सीटें ईडब्ल्यूएस के लिए रिजर्व होती, जो कि इस पर्टिकुलर प्रोसेस में क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहां पे हर यूनिट को ए, हर डिपार्टमेंट को एक यूनिट माना गया था। तो ये 3 कारण थे जिसकी वजह से रिजर्वेशन नहीं दिया गया, ठीक है। 3 कारण क्या क्या थे? एक, इन पोस्ट को कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट माना गया है। दूसरा, इनकी जो अपॉइंटमेंट है वो डेपुटेशन के अप्रॉक्सीमेट मानी गई है कि it is like a deputation. And third is they have not applied the formula of 200 point roster, they have applied a formula of 13 point roster, जिसके चलते हर डिपार्टमेंट को एक सिंगल यूनिट माना जा रहा है। देखा जाता है कि बहुत सारी कंट्रीज में ये होता है, रिजर्वेशन, रिजर्वेशन कह रहा हूं, लेटरल एंट्री होती है, और इसके मैंने फायदे आपको स्टार्टिंग में बता दिए, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज में इसके नुकसान भी देखे जाते हैं। रिवॉल्विंग डोर पॉलिसी से होता क्या है? सबसे पहले तो प्राइवेट बड़ी कंपनी से कोई बंदा अगर गवर्नमेंट में आता है तो सबसे पहले तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आने के चांसेस हैं, जहां पे वो कंपनी जो उसकी प्राइवेट कंपनी थी वो किसी टेंडर, किसी प्रोजेक्ट के अंदर इन्वॉल्व हो सकती है जिसको गवर्नमेंट सैंक्शन करे। इसके अलावा क्रोनी कैपिटलिज्म, अकाउंट, क्योंकि टेम्पररी पोस्ट है तो अकाउंटेबिलिटी नहीं है जनता के प्रति, काम किया चला गया, लेकिन परमानेंट पोस्ट है तो काम की थोड़ी अकाउंटेबिलिटी है, प्रमोशन के लिए भूखा है बंदा तो शायद अच्छा काम कर ले। और आखिरी, ब्यूरोक्रेटिक कल्चर में किस तरह ढलना है, हो सकता है कि उसे 2 से 2.5 साल लग जाए समझने में, और 3 साल की नौकरी है तो कैसे समझेगा।
तो there are some drawbacks and one of not only the caste reservation is a drawback, lateral entry के और भी कई सारे ड्रॉबैक्स। तो बेनिफिट्स और ड्रॉबैक्स में आपको क्या लगता है कि इस लेटरल एंट्री की पॉलिसी को किस तरीके से मोल्ड किया जा सकता है? कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं। अगली बार तक के लिए धन्यवाद, और I hope आपको इसमें कुछ जो पॉइंट्स थे वो समझ आए हों।